Hi friends, I am Sunit Sanghai from Renbish Investment और आज हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से आप 100 करोड़ का पोर्टफोलियो बना सकते हो। तो यहाँ पे अलग अलग हम सिनेरियो लेंगे कि किस तरीके से आप 10 years, 20 years, 30 years, 40 years ये चारों टाइम पीरियड को कंसिडर करते हुए किस तरह की आपकी स्ट्रेटेजी है वो सारी चीज़ों को समझ के किस तरीके से आप 100 करोड़ का पोर्टफोलियो बना सकते हो। और ये भी समझेंगे कि क्या 100 करोड़ सही में वाकई में बनाना पॉसिबल है या ये वाकई में इतना बड़ा नंबर है जो अचीव करना बिल्कुल मुश्किल है। तो ये जितने भी केसेस हैं इसको प्राइमरीली एक रिटेल इन्वेस्टर के पर्सपेक्टिव से ध्यान में रखते हुए डिस्कस किया जाएगा। तो पहला केस डिस्कस करने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि चार चीज़ें होती हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है जब भी आप एक पोर्टफोलियो बनाने की कोशिश कर रहे हो या एक आपका टारगेट है। तो वो जो टारगेट अचीव करना है उसमें होता है कि आप कितने पैसे की एसआईपी कर रहे हो या लमसम कर रहे हो, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है पहला चीज़। दूसरा चीज़ हो जाता है आपका टारगेट कितने साल का है, क्या आप 10 साल में अचीव करना चाहते हो, 20 साल में, 30 साल में, कितने साल में आप अचीव करना चाहते हो, तो वो दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाता है। तीसरा चीज़ हो जाता है कि एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न कैसा है। अगर आप 15% एक्सपेक्टेशन रखते हो और वहीं अगर आप एक इक्विटी में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपकी थोड़ी सी रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन है। अगर आप 40-50% के सालाना रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर रहे हो तो वो एक अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन है। तो आपकी रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन होना बहुत ज़रूरी है। और चौथा फैक्टर जो है वो है कि क्या आप उसमें फर्दर एसआईपी में कुछ इंक्रीज कर सकते हो क्या एवरी ईयर, क्योंकि आप आज के समय बात करूँ तो लेट से कि आपकी सैलरी आज अगर 40,000 Per month है तो हो सकता है कि आप 10,000 Per month की एसआईपी कर पाओ, और वहीं आज से 3 साल या 4 साल बाद हो सकता है कि आपकी सैलरी 80,000 Per month हो, तो हो सकता है कि आप 10,000 की जगह 20,000 एसआईपी कर पाओ। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि एवरी ईयर जैसे जैसे आपकी सैलरी इंक्रीज होगी तो आपको एसआईपी में कुछ परसेंटेज इंक्रीज करना चाहिए। तो वो एक और चीज़ आ जाता है कि क्या वो आप कर सकते हो कि नहीं। तो ये चारों चीज़ों को हम कंसिडर करके अलग-अलग केस देखेंगे और फिर देखेंगे कि ये जो चारों पैरामीटर्स है किस तरीके से ये ओवरऑल पोर्टफोलियो का जो टारगेट है उसको इम्पैक्ट करता है। तो सबसे पहले हम 25% के हिसाब से कैलकुलेशंस करेंगे और मैंने ये मान लिया है कि एवरी ईयर आप एसआईपी को 10% से बढ़ाओगे और अगर आप 100 करोड़ अचीव करना चाहते हो 10 साल में, इवन विथ 10 लैक्स, आप देखो 10 लैक्स करके अगर आप इन्वेस्ट करते हो Per month, जो कि बहुत ही मुश्किल वाली बात है, उसके बावजूद अगर 10 लाख Per month अगर आप मैनेज भी कर लेते हो कहीं से, मान लेते हैं एक बार के लिए, और 10 साल तक कंटिन्यूसली एसआईपी करते हो, every month 10 lakh per month देते हो और 25% के रिटर्न जो मार्केट में सबसे अच्छे रिटर्न्स माने जाते हैं वो भी अगर आप कर रहे हो और 10% एवरी ईयर इंक्रीज भी कर रहे हो तो आपके रिटर्न्स कैसे हैं वो देखते हैं। तो आप देखोगे कि अगर आपने एसआईपी नहीं किया होता, ये जो 10% है ये अगर इंक्रीज नहीं किया होता तब आपके 53 करोड़ जमा होते 10 साल में, और वहीं अगर आप 10% एवरी ईयर इंक्रीज कर रहे हो तब आपके 87 करोड़ होते हैं, यानी ऑलमोस्ट 10 लैक्स पे करके भी आपका 100 करोड़ जमा नहीं होता है 10 साल में। तो ये बताता है कि 10 years में अगर आप सिर्फ एसआईपी के दम पे अगर आप 100 करोड़ जमा करना चाहते हो तो कितना मुश्किल है, और मैक्सिमम से मैक्सिमम 87 करोड़ जमा होता है विद 25% के सीएजीआर रिटर्न्स पे।
अगला केस आ जाते हैं, वो थोड़ा सा रियलिस्टिक ले लेते हैं। 20 साल पे अगर आप टारगेट बनाते हो 100 करोड़ अचीव करने का तो वो देख लेते हैं और 25% के रिटर्न्स मान लेते हैं। मान लेते हैं कि आप स्मॉल कैप पे टॉप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हो और जहाँ पे 25% के रिटर्न्स पास्ट में एटलीस्ट अचीव भी हुए हैं, जैसे कि S B I small cap है, निपॉन इंडिया स्मॉल कैप है, उन्होंने अचीव भी किया है। इस तरह के फंड में अगर आपने निवेश भी किया है और अगर आप 1.5 लाख Per Month इन्वेस्ट करते हो, 1.5 लाख Per Month डेफिनेटली काफ़ी मुश्किल है, बट अगेन आपका टारगेट भी 100 करोड़ का है, तो उस तरह की टारगेट को अगर आपको अचीव करना है और एवरी ईयर आप 10% से अपनी एसआईपी को बढ़ाते हो तो क्या ये अचीव होता है, देख लेते हैं। तो देखते हैं कि अगर आपने एसआईपी नहीं बढ़ाई होती 10%, सिर्फ आपने पहले मंथ से जो 1.5 लाख Per Month निवेश किया था वैसे करके अगले 20 साल तक निवेश करते तो आपका 100 करोड़ अचीव हो जाता 20 साल में। तो ये थोड़ा सा 1.5 लाख जो है आपको काफ़ी ज़्यादा लगेगा, लेकिन मेट्रोज में या डुअल इनकम में काफ़ी लोग हैं जो स्पेशली बड़ी कंपनीज में हस्बैंड वाइफ दोनों जॉब करते हैं, वहाँ पे इस तरह की एसआईपी करना पॉसिबल उनके लिए है। हालांकि ये सबके लिए पॉसिबल नहीं है। तो आप देखो फिर भी 100 करोड़ अचीव होता है। और वहीं अगर आप 10% एवरी ईयर इंक्रीज भी करते हो इसमें एसआईपी में, तो आप देखो 214 करोड़, ऑलमोस्ट डबल डबल। तो यहाँ पे एक और चीज़ इंपॉर्टेंट समझने की ये है, एसआईपी 10% से एवरी ईयर इंक्रीज की तो कहाँ आपका 100 करोड़ पोर्टफोलियो जमा हो रहा था और कहाँ आपका 214 करोड़, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा होता है। तो ये इंपॉर्टेंस होती है एवरी ईयर अगर आप अपनी एसआईपी को बढ़ाते हो तो। तो ये एक पहला कंक्लूजन है जो आपको समझना चाहिए। दूसरा चीज़ ये है कि जैसे ही आपने 10 साल की जगह 20 साल का टारगेट बना लिया तो कहाँ 10 लाख और कहाँ 1.5 लाख Per Month. तो आप देखो किस तरीके से टाइम जो होता है मार्केट में, एक लंबा टाइम के लिए अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आपके टारगेट जो है अचीव करना कितना ईजी हो जाता है और कितना प्रैक्टिकल हो जाता है। और ये थोड़ा सा अगर आपको टफ लग रहा है तो नेक्स्ट केस पे चले जाते हैं। मान लेते हैं कि आप 10,000 मात्र 10,000 Per Month एसआईपी कर रहे हो और 30 साल के लिए निवेश कर रहे हो, 25% के सीएजीआर है और 10% की जगह मैं मान लेता हूं कि इन्फ्लेशन भी है, जैसे जैसे आपकी सैलरी 10% एवरी ईयर इंक्रीज भी होती है तो आपके पोस्ट टैक्स आपकी सैलरी है वो हो सकता है 7% 8% बढ़े और वहाँ पे आपके फैमिली एक्सपेंसेस भी बढ़ जाए। तो यहाँ पे 3% की एवरी ईयर आप एसआईपी बढ़ा रहे हो, ये भी मैं मान लेता हूँ। तो इस केस को भी अगर हम देखें तो आप देखोगे कि 81 करोड़ 82 करोड़ जो है ऑलमोस्ट सिर्फ 10,000 Per Month की एसआईपी से हो जाता है 30 साल में। और वहीं अगर आप देखोगे तो 144 करोड़ 144 करोड़ अमाउंट जो है रेडी हो जाती है अगर आप एवरी ईयर 3% एसआईपी से इंक्रीज करते हो। तो आप देखो कि आपका जो टोटल अमाउंट इन्वेस्टेड है वो मात्र 0.04 है। अब देखो यहाँ पे, जबकि पहले के केसेस में जो आपकी इन्वेस्टेड अमाउंट है वो ओवरऑल पोर्टफोलियो का काफी बड़ा होता था, ऑलमोस्ट 3 टू 4% होता था, वहां पे ये मात्र 0.4% है। इसका प्राइमरी रीजन है कि टाइम, जो टाइम, जितना ज़्यादा टाइम आप अपने पैसे को कंपाउंड होने देते हो, उस केस में आपका इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ता है और उसी का बेनिफिट बोलते हैं हम कंपाउंडिंग इफेक्ट। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि कई लोगों को लगेगा कि ये 25% रिटर्न्स जो है ये बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन है और थोड़े रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन करनी चाहिए हमें। तो मान लेते हैं कि 20% के रिटर्न्स मानते हैं, तो क्योंकि अब हम 20% की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं, थोड़ा सा प्लान को और रियलिस्टिक कर दे रहे हैं, या आप थोड़े से लार्ज कैप में भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो ताकि आपकी थोड़ी सी वॉलेटिलिटी कम हो कंपेयर टू स्मॉल कैप, तो आप चाह रहे हो कि थोड़ा सा लार्ज कैप में एक्सपोजर हो और स्मॉल एंड मिड कैप में कम एक्सपोजर हो ताकि वॉलेटिलिटी कम हो, तो उस हिसाब से हम रिटर्न्स को थोड़ा सा कम कर देते हैं, 20% मान लेते हैं। और ये 20% मानते हुए यही 30 साल के लिए हम निवेश करते हैं और 10,000 पर मंथ की एसआईपी करते हैं और 3% एवरी ईयर इंक्रीज करते हैं। सेम केस लाइक प्रीवियस, लेकिन यहाँ पे हमने रिटर्न्स को थोड़ा सा नॉर्मलाइज कर दिया, थोड़ा सा कम कर दिया। तो जहाँ पे जहाँ पे 144 करोड़ हमारा अमाउंट जमा हो रहा था इन 30 years, वहीं अगर हम इस केस में देखें तो हमारा अमाउंट होता है मात्र 40 करोड़, ऑलमोस्ट 40 करोड़ और कहाँ 140 crore, almost three and half times. तो ये डिफरेंस है 20 और 25% के कंपाउंडिंग में। तो इसलिए इंपॉर्टेंट ये भी हो जाता है कि आप रिटर्न्स के लिए बहुत अच्छे क्वालिटी के फंड्स में इन्वेस्ट करो या अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करो। और स्पेशली अगर आपको 20% 25% के रिटर्न्स एक्सपेक्ट करने हैं, इस तरह के रिटर्न्स आप चाहते हो, तो आपको स्मॉल एंड मिड कैप में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपको थोड़ा अग्रेसिव होना पड़ेगा। और यूजुअली अगर आप 30 साल के लिए निवेश भी करते हो तो एक्सपेक्टेशन यही है कि स्मॉल कैप मिड कैप जो है काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। हालांकि शॉर्ट टर्म में आपको बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी भी मिलती है। और यहीं अगर आप देखोगे तो 40 करोड़ की जगह आप 100 करोड़ जमा करना चाहते हो और 30 साल के अंदर अंदर, तो आपको दो चीज़ों पर फैक्टर इंप्रूव करना पड़ेगा। एक तो आपको हर साल एसआईपी की परसेंटेज जो है थोड़ी सी ज़्यादा करके बढ़ानी पड़ेगी, उसको हम मान लेते हैं, और एसआईपी की अमाउंट जो है 10,000 से इंक्रीज करके थोड़ी सी और बढ़ानी पड़ेगी, तो वो केस देख लेते हैं। तो वहीं अगर हम 20% के रिटर्न्स एक्सपेक्ट करें और 30 साल निवेश करें और आपकी जो एसआईपी है उसको 10,000 की जगह 20,000 कर दे और 3% की जगह मैं थोड़ा सा और मान लेता हूँ 5%, क्योंकि 5% भी रियलिस्टिक है। तो ये दोनों चीज़ को कंसिडर करते हुए अगर हम देखें तो 100 करोड़ बिल्कुल अचीवेबल। आप देखो 100 करोड़ बिल्कुल अचीव होता है। हालांकि विदाउट 5% इंक्रीज आप देखो ऑलमोस्ट 46-47 करोड़ होता है, जबकि आप एवरी ईयर अगर 5% से एसआईपी को बढ़ाओगे तो 100 करोड़ बिल्कुल पॉसिबल है। तो ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा रियलिस्टिक टारगेट्स है कि 20,000 पर मंथ और 30 साल आप करो तो ये बिल्कुल अचीवेबल है। और वहीं अगर हम देखें तो थोड़ा सा हम ऐसा केस भी ले सकते हैं जहाँ पे कोई 22 साल या 21 साल या 20 साल का पर्सन है, वो इमीडिएटली जॉब या बिजनेस या साइड हसल स्टार्ट कर दे। तो अगर हम देखें 40 साल में अगर वो अचीव करना चाहे 100 करोड़ का टारगेट और रिटर्न्स जो है उसको और थोड़ा वो मॉडरेट कर दे, पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स एक्सपेक्ट करे और ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ की एस I P करे और थ्री परसेंट एवरी ईयर अपनी एस I P को इंक्रीज करे, तो आप देखो सरप्राइजिंग नंबर्स दिखेंगे आपको। आप देखो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 63 करोड़ अचीव हो जाता है इन 40 years. और वहीं अगर हम विथ एवरी ईयर 3% की इंक्रीज मानते हुए करें तो ऑलमोस्ट 124 करोड़ 125 करोड़ के आसपास अचीव होता है। तो ये मैजिक है कंपाउंडिंग का, आप जितना ज़्यादा टाइम देते हो उतना ज़्यादा रिटर्न्स बनता है। और यहाँ पे आप देखो कि हमने 15% कंसीडर किया, अगर 20% या 25% के रिटर्न्स अगर आप बना लेते हो, क्योंकि यूजुअली आप 15% का प्लान करते हो, बट इक्विटी मार्केट जो है 15 से बेटर रिटर्न्स देता है। अगर आपने अच्छे क्वालिटी के फंड सेलेक्ट किए हैं, अच्छे क्वालिटी के स्टॉक सेलेक्ट किए हैं, तो आपके 125 करोड़ की जगह और ज़्यादा रिटर्न्स बनते हैं और ज़्यादा बड़ा पोर्टफोलियो बनता है।
तो जैसा हमने देखा कि 100 करोड़ बिल्कुल अचीवेबल है और एज लिटिल एज 10,000 और 20,000 पर मंथ की एसआईपी से भी पॉसिबल है। तो ये थोड़ा सा मिथ है कि 100 करोड़ का जो गेम है ये इतना बड़ा नंबर है कि ये अचीव नहीं किया जा सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और ये जो हमने अलग-अलग सिनेरियोज देखे वहाँ पे हमने देखा भी किस तरीके से ये पॉसिबल है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसके साथ हम ये भी समझ लेते हैं कि एक इंपॉर्टेंट ड्रैगन जिसको हम अक्सर इग्नोर कर देते हैं, एक ऐसा मॉन्स्टर जो अक्सर आपका जो वेल्थ है उसको खा जाता है, उसका नाम है इन्फ्लेशन। तो आज से 40 साल बाद 100 करोड़ की क्या वैल्यू होगी या किस तरीके के आपके एक्सपेंसेस होंगे, स्पेशली अगर आप आज के हिसाब से कंसिडर करोगे तो उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं।
अब आ जाते हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज़ पे, वो है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन क्या है? इन्फ्लेशन ये है कि मैं मान लेता हूँ कि करंटली आप 1 लाख पर मंथ की एक्सपेंसेस है, या एटलीस्ट आप अगर 100 करोड़ का पोर्टफोलियो बनाना चाह रहे हो तो आप बेयर मिनिमम 1 लाख पर मंथ के एक्सपेंसेस की लाइफस्टाइल जीना पसंद करोगे, ये मैं मान लेता हूँ। तो आप इन्फ्लेशन को भी थोड़ा समझो कि अगर आप 1 लाख पर मंथ का आज का एक्सपेंसेस देखते हो तो आज से 10 साल बाद वो 1.79 लाख हो जाता है। और वहीं अगर मैं 20 साल की बात करूं तो 20 साल में वही 1 लाख का पर मंथ का एक्सपेंस जो आज है वो ऑलमोस्ट 3.2 लाख हो जाता है। और वहीं अगर हम 30 साल की बात करें तो 30 साल में आज का जो 1 लाख का एक्सपेंस है वो 5.74 लाख हो जाता है। और वहीं अगर हम 40 साल की बात करें तो हमने ये चारों नंबर्स ही देखे हैं, 10 साल, 20 साल, 30 साल और 40 साल में 100 करोड़ का पोर्टफोलियो जमा करें तो अगर आपका आज का 1 लाख पर मंथ का एक्सपेंस की बात करें तो आज से 40 साल बाद 10 लाख होता है। तो ये चारों चीज़ें डिस्कस क्यों कर रहे हैं हम? इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर आप जो भी आपका पोर्टफोलियो साइज का प्लान कर रहे हो, टारगेट अपने लिए सेट कर रहे हो, तो वहाँ पे आपको ये भी समझना चाहिए किस तरह के एक्सपेंसेस आपके करेंटली है, किस तरह के एक्सपेंसेस आप फ्यूचर में करना चाह रहे हो, किस तरह की लाइफस्टाइल आप जीना चाह रहे हो, तो उसको आपको इन्फ्लेशन को भी एडजस्ट करके प्लान करना चाहिए। और इसी को मैं अगर दूसरे तरीके से बोलूँ कि मान लीजिए कि आप 100 करोड़ जमा तो करना चाह रहे हो, लेकिन 10 साल बाद क्या इसका 100 करोड़ की वैल्यू वही होगी जो आज 100 करोड़ है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज के समय की बात करूँ तो आज से 10 साल बाद 100 करोड़ की जो वैल्यू है आज के समय अगर मैं बात करूँ तो 55 करोड़ होती है। यानी आज से 10 साल बाद 100 करोड़ में जो चीज़ आएगी वो उतनी आएगी जितनी आज 55 करोड़ में आती है। और वहीं अगर मैं 20 साल की बात करूँ तो 20 साल बाद 100 करोड़ जो है उसकी आज की प्रेजेंट वैल्यू है 31 करोड़। और वहीं अगर मैं 30 साल की बात करूँ, 30 साल बाद 100 करोड़ जो है उसकी वैल्यू उतनी होती है जो आज के समय 17.4 करोड़ की होती है। और वहीं मैं अगर 40 साल बाद की बात करूँ तो 40 साल बाद 100 करोड़ की वैल्यू वही होती है जो आज के समय 9.7 करोड़ की होती है। तो इस तरीके से आपको समझना चाहिए कि प्रेजेंट वैल्यू कितनी है। तो आज से 40 साल बाद आप रिटायर कर रहे हो और 100 करोड़ लेके आप पोर्टफोलियो बिल्ड कर रहे हो, उसको आप समझना चाहते हो तो इस तरीके से कि आज के टाइम पे आप 10 करोड़ के आसपास लेकर रिटायर कर रहे हो। तो कहने का मतलब है कि ओवरऑल 100 करोड़ जो है वो काफ़ी बड़ी अमाउंट होती है। Even 40 years down the line अगर आप देखो 10 करोड़ आज के समय अगर हम बात करें तो is a very good amount to retire. और उस तरह की आपके टारगेट सेट कर रहे हो तो वो काफ़ी अच्छे रिटायरमेंट पोजीशन होगी या काफ़ी अच्छा पोर्टफोलियो होता है टू रिटायर।
तो अगर आपको आज का वीडियो इंटरेस्टिंग लगा है और लगता है आपको कि सही में वाकई में 100 करोड़ जैसा बड़ा नंबर भी आप अचीव कर सकते हो, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। स्पेशली आपका अगर कुछ अलग टारगेट है जो आप रिटायरमेंट तक अचीव करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। That's all for today, thank you.
तो यहाँ पे मैं एक डिस्क्लेमर दे दूं, तो ये कोई बाई और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, ये बेसिकली लर्निंग पर्पज से वीडियो बनाई गई है ताकि आप ये सीख सको कि एनालिसिस किस तरीके से करना चाहिए और किस तरीके से हमें अपने इन्वेस्टमेंट्स को देखना चाहिए। और अगर आपको यूजफुल लगे तो हमारा Telegram channel है RENBISH INVESTMENT, जिसको आप search करके ज्वाइन कर सकते हो। That's all for today, thank you.